नमस्कार भाइयों, मैं ज्योतिषाचार्य पंडित राजगुरु शर्मा आप सभी भाई बहनों का, सभी भाई बंधुओं का दिल से अभिनंदन करता हूँ, सभी का स्वागत करता हूँ। तो भाइयों, आज जो मैं बताऊंगा वो बृहस्पति ग्रह के बारे में बताऊंगा कि जिस पर, जिस राशि पर बृहस्पति की ग्रह पड़ जाती है, गुरु की ग्रह पड़ जाती है, या जिस राशि में गुरु विराजमान हो जाते हैं, उस राशि पर बृहस्पति की बहुत ही भयानक दशा पड़ती है। तो इसकी जो भयानक दशा होती है वो किस प्रकार की होती है, जरा इस तो मैं विस्तार से आप लोग बताना चाहूँगा कि बृहस्पति का प्रकोप, उसकी दशा, महादशा का रूप कैसे लेती है और इसका असर राशि पर किस प्रभाव का कैसे पड़ता है, विस्तार से बताना चाहता हूँ। गुरु बृहस्पति ग्रह, गुरु ग्रह बृहस्पति इंसान की ज़िंदगी पर गहरा असर छोड़ता है। अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति निर्मल हो तो परेशानियां बढ़ती चली जाती हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ को बृहस्पति विशाल रूप देता है। ज्योतिषों के अनुसार जिंदगी की हर बड़ी घटना का कारक बृहस्पति हो सकता है। बृहस्पति कौन है और इसका क्या प्रभाव कैसे होता है जिंदगी में, आइए ये जानते हैं। नवग्रहों में बृहस्पति को गुरु और सलाहकार यानी मंत्रणा का कारक माना जाता है। इसका रंग पीला है, जो धन और ज्ञान के मामलों पर नियंत्रण रखता है। सोना, तिजोरी, कानून, धर्म, मंत्र और संस्कार बृहस्पति के ही अधीन है। पेट और उम्र की सीमा, पाचन तंत्र बृहस्पति के कारण ही मोटापा घटता है और बढ़ता है और पंच तत्वों में आकाश तत्व पर इसका अधिकार होता है। आकाश असीमित है, इसी प्रकार बृहस्पति का प्रभाव भी असीमित बड़ा होता है, विराट होता है, महाबली होता है। बृहस्पति निर्मल हो तो पाचन तंत्र बिगड़ जाता है, जिससे हाइपर एसिडिटी, मोटापा जैसी बीमारियां आती हैं। लगन या लगन के आसपास बृहस्पति हो तो अनुवांशिक कारणों से मोटापा बढ़ता है। गलत खान पान के कारण मोटापा बढ़ता है। यदि बृहस्पति पर पाप ग्रहों का प्रभाव हो तो बीमारी की वजह से मोटापा बढ़ता है। तो क्या करें? एकादशी का उपवास करना चाहिए, आपको व्रत करना चाहिए एकादशी का। खाने में दही और नींबू का इस्तेमाल करें। रोज सुबह और शाम बृहस्पति के मंत्र का जाप करें। वो मंत्र है ओम ब्रह्म बृहस्पताय नमः। ओम ब्रह्म बृहस्पताय नमः, ये मंत्र है गुरुदेव बृहस्पति का। फिर से एक बार बताऊँगा मंत्र को, ओम ब्रह्म बृहस्पताय नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पताय नमः का जाप करें। पाचन तंत्र को सही रखने के लिए भोजन में हरी सब्जियों का प्रयोग करें। दाल और अनाज कम से कम खाएँ। रोजाना तांबे के बर्तन से पानी पिए। दाहिने हाथ की तर्जनी उंगली में सोने या पीतल का छल्ला धारण करें। खराब बृहस्पति इंसान को कैंसर जैसे रोगों का शिकार भी बना सकता है। कुंडली के जिस भाव में बृहस्पति निर्मल हो, उसमें लंबी बीमारियाँ होती हैं। यदि बृहस्पति बहुत खराब हो तो यह कैंसर जैसा लाइलाज रोग पैदा कर देता है। इसके समाधान के लिए अपने स्वभाव को बेहतर बनाएँ। भगवान शिव का अपने इष्ट गुरु की उपासना करें। रोज सुबह और शाम को गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें। यदि रोग पहले से हो तो हर महीने एक बार गन्ने के रस से रुद्राभिषेक करवाएँ। नियंत्रणी डॉक्टरी इलाज के साथ साथ इन ज्योतिषीय उपाय को भी अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएँ। बृहस्पति के कष्टों से बहुत जल्द मुक्ति मिल जाएगी। तो भाइयों, जो मैंने आपको बताया है, ये गुरु की जो दशा होती है, जो ग्रह होती है, किस राशि पर जो पड़ जाती है, उसको इस तरह की बीमारियाँ, इस तरह का नुकसान, इस तरह का प्रकोप उसको झेलना पड़ता है। तो भाइयों, जो मैंने आपको विस्तार से बताया है, उपाय बताया है, इसे समय समय पर करते रहे ताकि आपको नुकसान ना हो, आपको संकट में ना फंसना पड़े। अच्छा भाइयों, मैं ही अपनी वाणी को विराम देता हूँ और जाते हुए आप लोगों से कहूँगा, भाइयों, अगर आपने हमारा शब्द ज्ञान चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि हमारी समय समय पर ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए और सुनने के लिए आपको मिलती रहे। अच्छा भाइयों, ज्योतिषाचार्य पंडित राजगुरु शर्मा की तरफ से आप सभी को राम राम और नए साल फर्स्ट जनवरी 2018 के भी एडवांस में आप सभी भाइयों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएँ। अच्छा भाइयों, नमस्ते, जय हिंद, जय भारत।